नमस्कार, आप देख रहे हैं Tez khabar चौबीस और वक्त है खबरों का। गणेश चतुर्थी से प्रारंभ हुआ गणेश उत्सव आज अनंत चतुर्दशी को खत्म हो रहा है। आज अट्ठाईस सितंबर दिन गुरुवार को गणपति बप्पा हम सबसे विदा हो रहे हैं। आज गणेश जी की मूर्तियों का विसर्जन हो रहा है।
मंगल मूर्ति हर हर महादेव।
इसके साथ ही दस दिनों के गणेश उत्सव का समापन हो जाएगा। उन्नीस सितंबर को गणेश चतुर्थी से प्रारंभ हुआ गणेश उत्सव आज भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि यानी अनंत चतुर्दशी को खत्म हो रहा है। जिन लोगों ने दस दिनों के लिए गणेश मूर्ति की स्थापना की थी वे आज शुभ मुहूर्त में बप्पा को विदा कर रहे हैं। रीवा शहर में तीन स्थानों पर गणेश प्रतिमाओं का विसर्जन होगा, जिसके लिए प्रशासन ने तैयारी भी पूरी की है। गणेश उत्सव और दुर्गा उत्सव में नदी व तालाबों को प्रदूषण से बचाने, प्रतिमाओं के विसर्जन पर विशेष ध्यान रखने के लिए निर्देश एन जी टी ने दिए हैं। इसके लिए बाकायदा गाइडलाइन भी जारी है। हालांकि एन जी टी के निर्देश के परिपालन में रीवा शहर में तीन स्थानों पर प्रशासन द्वारा विसर्जन की तैयारी की जा रही है। वहीं कुछ जगहों पर तो प्रतिमाएं सीधे नदियों में प्रवाहित कर दी जा रही हैं। ऐसे में नदियों को प्रदूषण से बचाने के दावे हवा हवाई साबित हो जाते हैं। बता दें कि नदियों में प्रदूषण को रोकने के लिए निर्देश है कि प्रतिमाओं का विसर्जन विशेष कुंड में कराया जाए। इसका पालन कराने के लिए नगर निगम द्वारा रीवा शहर में हर साल गणेशोत्सव के दौरान कुंड तैयार कराया जाता है। ये कुंड गणेशोत्सव और दुर्गोत्सव में उपयोग किए जाते हैं। इस बार करहिया, निपनिया और छुतरिया घाट में ही विसर्जन व्यवस्था की गई है। बीहर और बिछिया नदी में तैयार किए जाने वाले अस्थायी कुंड को बोरियों में बालू भरकर बनाया गया है।
मंगल मूर्ति।
ए बेटा माला वाला निकाल लेना। इतने लोग नहीं, इतने लोग नहीं, एक एक आदमी करके आइए।
मोरिया।
बताएं कैसी व्यवस्था है क्या?
बहुत प्यारी व्यवस्था कर रखी है यहाँ पे सभी ने, प्रशासन के द्वारा बहुत ही अच्छी व्यवस्था की गई है।
और आज गणेश विसर्जन में परिवार के साथ
परिवार के साथ ही आए हुए हैं और व्यवस्था देख के बड़ी अति प्रसन्नता हो रही है।
आगे से आओ।
कैसा लग रहा है? आठ दिन तक पूजा की है, नौ
बहुत गौर मतलब बहुत ही एक अजीब सी एक एनर्जी सी लग रही है।
पर दुख भी बहुत हो रहा है अभी इतने दिन तक साथ में रहे, फिर उनको ऐसे विदा करने से दुख भी बहुत लग रहा है।
दुख भी बहुत हो रहा है। विसर्जन।
शुभ नाम आपका?
नूपुर पाठक।
रोहित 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 पाठक।
घाट में और कैसे कैसे चीजें सुरक्षा के प्रबंध किए गए?
स्वच्छ घाट में तो जो सुरक्षा के दृष्टि के लिए हम लोगों ने बोरियों से कुंड बनाया है, जिससे कुंड के अंदर ही लोग प्रवाहित करें मूर्तियां। और सुरक्षा के लिए हमारे होमगार्ड की पूरी टीम है, नगर निगम की पूरी टीम है, साथ में पुलिस प्रशासन के द्वारा उनकी टीम की अलग व्यवस्थाएं की गई हैं। और अभी तक लगभग दो से ढाई सौ मूर्तियां छोटी बड़ी मिला के,
प्लास्टिक को और पर्यावरण को बचाने के लिए क्या इंतजाम किए गए हैं?
जो मूर्तियां छोटी बड़ी जो मूर्तियां हैं वो पी ओ पी की नहीं है, मट्टी वाली बनाई गई है, जिससे वो पानी में घुल भी जाएं। और जो उसके साथ फूल माला आज लोग चढ़ाते हैं उनको वहाँ से निकाल के बाहर कुंड में रखा जाता है।
और कहाँ कहाँ ये ऐसी व्यवस्था ये घाटों की जहाँ पे
ये ये एक तो ये आपका करैया घाट हो गया, दूसरा बिछिया में छतुरिया घाट।
विश्वकर्मा घाट में भी कहीं कुछ है ऐसी व्यवस्था? विश्वकर्मा घाट में भी बनाई गई है क्या? नहीं नहीं, वहाँ इस साल बंद।
नहीं, अभी अभी इस साल बंद है। अभी फिलहाल दो ही अपने पॉइंट हैं, एक छतुरिया घाट और एक करैया घाट।
इसमें देखा जा रहा है पानी नहीं है।
हाँ, पानी सुबह से पूरा पानी भरा था, एक बजे के बाद बंद कर दिया।
एक बजे के बाद ही पानी अचानक घट गया है।